नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Happy Learning चैनल में SQL सीखे हैं। इसके भाग सात में हम आपके सामने उपस्थित हैं delete कमांड लेकर। Delete कमांड क्या होती है, क्यों हम इसका इस्तेमाल करते हैं, इसको इस्तेमाल करने का सिंटेक्स कैसा है, तो आइए हम सीखते हैं। अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसको सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, क्योंकि अंत में हम आपको बताएँगे प्रैक्टिकल करके कि प्रैक्टिकल से किस तरह से हम एक टेबल के ऊपर ये सारे ऑपरेशंस लगा सकते हैं और आपका रिजल्ट कैसा रहता है जब हम ये delete कमांड को अपने SQL विजार्ड पर चलाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो राइट साइड में अगर आप देखें तो ये सिंटेक्स रहता है, delete from table name where condition रहती है। Delete कमांड करता क्या है, अगर आपके पास एक टेबल है, आपने टेबल क्रिएट की, उसमें डाटा डाला, लेकिन आपको, आप चाहते हैं कि कुछ डाटा को आप निकाल दें आपके टेबल से, मतलब delete हो जाना चाहिए वो डाटा, तो वहां पर हम delete स्टेटमेंट का इस्तेमाल करते हैं। Delete स्टेटमेंट दो तरह से काम करती है। पहले तो हम इसमें वेयर कंडीशन के साथ लगाते हैं, जैसे कुछ रिकॉर्ड आपको delete करते हैं, पहले इसी के बारे में बात करते हैं, फिर हम दूसरी तरह से बात करेंगे दूसरी तरह से काम किस तरह से करते हैं। देखिए कुछ एग्जाम्पल है जैसे और क्लियर हो जाएगा ये concept. Delete from customers where customer name John, ये टेबल क्या करेगी, ये कमांड हमारे इस टेबल से, कस्टमर टेबल से जिन जिन कस्टमर का नाम जॉन है उन सबको delete कर देगी। सेकेंड स्टेटमेंट की बात करें तो वहां पे customer where email ID is null, Jin Jin customers की ईमेल आईडी नल है, ईमेल आईडी कॉलम का नाम है, और अगर उसकी वैल्यू नल पड़ी हुई है तो उनको delete कर देगा। और जो आखिरी है delete from customers where email ID is null and is active equal to zero, मतलब जिन जिन कस्टमर्स की ईमेल आईडी भी नल है और जो एक्टिव भी नहीं है, is active नल का मतलब जो एक्टिव नहीं है, जीरो है, तो ये उन रिकॉर्ड्स को delete कर देगी। अब बात करते हैं दूसरी तरह से delete हम किस तरह से करते हैं। Delete without where clause. SQL हमें ये भी प्रोविजन देता है कि हम delete स्टेटमेंट को विदाउट वेयर क्लोज इस्तेमाल कर सकें, मतलब आपको वेयर क्लोज नहीं लगाना है इसके लिए। अगर आप ब्लू पार्ट में नीचे देखें delete फ्रॉम टेबल नेम, ये इसका सिंटेक्स रहता है। लेकिन ये करता क्या है, ये क्या करता है कि आपके टेबल्स के अंदर जितना भी डाटा रहता है उस सबको delete कर देता है, मतलब आपकी टेबल बिल्कुल खाली हो जाती है। टेबल का स्ट्रक्चर एज इट इज रहता है, मतलब आपका टेबल में जो कॉलम्स होते हैं और उनकी डाटा टाइप्स जो भी होती है, आपने जितनी तरह की इंडेक्सेस या कंस्ट्रेंट्स या प्राइमरी की सेकेंडरी की लगाई होती है वो सब एज इट इज ही रहती है इसके ऊपर। लेकिन इसमें क्या चेंज होता है, जो आपका डाटा आप पड़ा होता है वो इरेज हो जाता है। कुछ एक एग्जांपल की बात करें, delete फ्रॉम कस्टमर्स, कस्टमर ये टेबल का नाम है, delete फ्रॉम लोकेशंस आपकी लोकेशन टेबल का नाम है। आपके पास जितनी भी टेबल्स हो सकती हैं, हो सकता है अगर आप Student हैं तो Student टेबल बना रहे होंगे, अगर आप एम्प्लॉय हैं तो एम्प्लॉय टेबल बना रहे होंगे, अगर आप फाइनेंस का काम कर सकते हैं करते हैं तो आप शायद आप अकाउंट से रिलेटेड कुछ टेबल बना रहे होंगे। तो ये टेबल का नाम है, आप जस्ट टेबल का नाम पुट कीजिए और ये डाटा को delete कर देता है।
इसके साथ हमारे पास एक वार्निंग फ्लैश होती है, ये क्या कहती है कि हमेशा ध्यान रखिए जब भी आप delete स्टेटमेंट का इस्तेमाल कर रहे हैं बिना वेयर क्लोज के। अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो ये एक बात हमेशा ध्यान में रखिए कि जितना भी आपका कंटेंट होगा टेबल के अंदर वो सब delete हो जाएगा। मतलब हो सकता है आपकी टेबल छोटी हो, 10-15 रिकॉर्ड हो सकते हैं, 4-5 रिकॉर्ड हो सकते हैं, लेकिन क्या हो अगर ये टेबल बहुत बड़ी हो, लाइक पचास हज़ार रिकॉर्ड, दस हज़ार रिकॉर्ड, एक लाख रिकॉर्ड, दस लाख रिकॉर्ड, इस तरह से अगर हैं तो अगर आप पूरी टेबल को क्लीन कर देते हैं तो हो सकता है ये आपके लिए ट्रबल क्रिएट कर दे। तो हमेशा इस स्टेटमेंट को ध्यान रखिए कि delete स्टेटमेंट को आप इस्तेमाल कर रहे हैं अगर विदाउट वेयर क्लोज, तो इसको दो बार चेक कर लीजिए कि आप सही कर रहे हैं। तो आइए अब देखते हैं थोड़ा सा प्रैक्टिकल इसका। ये हमारे पास टीबीएल डिपार्टमेंट है, इसमें कुछ डाटा हमने क्रिएट किया है, ऑलमोस्ट उनतीस तीस रिकॉर्ड है इसमें। अभी हम इसमें वेयर क्लोज के साथ लगाएंगे। वेयर क्लोज में क्या करेंगे, हम डाटा को फिल्टर कर लेते हैं। कुछ भी कंडीशंस हो सकती हैं, हो सकती जैसे अभी हमने एग्जांपल देखे डिपार्टमेंट नेम हम डाल सकते हैं वेयर क्लोज में, हम इज एक्टिव का चेक लगा सकते हैं, या हम आईडी का भी चेक लगा सकते हैं, या फिर हम इसके साथ दो कंडीशन इकट्ठी वेयर में लगा सकते हैं एंड लगा के। तो आइए देखते हैं धीरे धीरे सबको। पहले हम डाटा फिल्टर करेंगे सिलेक्ट स्टेटमेंट के साथ वेयर लगा के, फिर हम यही वेयर कंडीशन को delete स्टेटमेंट में रखेंगे। तो देखिए इस तरह की ये statement where department ID greater than 28 का मतलब क्या होगा कि 28 डिपार्टमेंट आईडी से ऊपर जितने भी रिकॉर्ड्स हैं वो सब सिलेक्ट हो जाएं। अब मुझे इन्हीं दो रिकॉर्ड्स को delete करना है। मैं आईडी डायरेक्ट नहीं रखूंगी, मैं सिंपल यही वाली वेयर कंडीशन कॉपी कर लूंगी एज इट इज, ताकि सिर्फ यही दो रिकॉर्ड delete हो। अब देखिए delete स्टेटमेंट लगा दी मैंने, delete from TBL department, table का नाम है, वेयर कंडीशन लगा दी, आगे कॉलम। ये जब आप एग्जीक्यूट कर देते हैं, F5 करते हैं, दो रिकॉर्ड इफेक्ट हो गए। वापस से सिलेक्ट स्टेटमेंट चलाएंगे तब आपको ये दो रिकॉर्ड खाली नहीं दिखाई देंगे, ये खाली हो चुके हैं, अब आपको नहीं दिखाई देंगे। अब हम एक और लगा रहे हैं कंडीशन एंड क्लोज के साथ, डिपार्टमेंट आईडी ग्रेटर देन 25 लगा दी और हमने इज एक्टिव 0, मतलब कि वो सभी डिपार्टमेंट जो 25 से बड़े हैं लेकिन एक्टिव भी नहीं है, इनएक्टिव है। तो अभी हम इन दोनों को delete करेंगे, इन दोनों स्टेटमेंट के साथ जो वेयर क्लोज में है, टीबीएल डिपार्टमेंट टेबल को delete करेंगे। Department ID 25 and is active 0, ये हमने उठा के यहाँ रख दिया। तो अब क्या होगा, ये स्टेटमेंट चला के ये तीन रिकॉर्ड हमारे delete हो जाएंगे। देखिए।
अब वापस से अगर आप इसी स्टेटमेंट को चलाएँगे, आपके पास डाटा नहीं आएगा क्योंकि हम उसे delete कर चुके हैं। सेम आप किसी डिपार्टमेंट के लिए भी, डिपार्टमेंट नेम के लिए भी लगा सकते हैं क्वेरी। जैसे सपोज़ यहाँ पे हमारे पास अलग अलग तरह के डिपार्टमेंट है। हमारे पास अगर मैंने, मैं चाहती हूँ कि मेरे पास जितने भी एडमिन डिपार्टमेंट है, वो सब delete हो जाएँ इस टेबल से तो मैं शॉर्टकट के लिए ऊपर वाली क्वेरी कॉपी कर रही हूँ। एज इट इज़ यहाँ पे रख दिया और अब मैं डिपार्टमेंट नेम डाल रही हूँ। आप कुछ भी पास कर सकते हैं, जो भी आपने डाटा बनाया हुआ है इसका। टेबल कैसे क्रिएट करते हैं, टेबल में डाटा कैसे डालते हैं, ये हम पिछली वीडियोस में बता चुके हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इनका लिंक होगा, अगर आपने नहीं देखी तो आप देख सकते हैं। ये देखिए, हमारे पास एडमिन की दो रोज आई, अब हम इन दोनों को delete करना चाहते हैं। तो सेम delete स्टेटमेंट हम कॉपी कर लेते हैं ऊपर वाली। delete स्टेटमेंट रख के सिर्फ़ हमें वेयर कंडीशन चेंज करनी है। ये तो थी पहले तरीके से हम किस तरह से delete करते हैं, देखिए। delete करके हमारी दो रोज delete हो गई। अब वापस से सिलेक्ट स्टेटमेंट चलाएँगे तो हमारे पास डाटा नहीं आएगा। आइए अब हम देखते हैं delete स्टेटमेंट को विदाउट वेयर क्लोज। अब देखिए हमारे पास करीबन तेईस रिकॉर्ड्स पेंडिंग हैं। अब हम देखते हैं कि विदाउट वेयर क्लोज जब हम लगाते हैं तो delete स्टेटमेंट किस तरह से काम करती है। जब हम विदाउट इसके लगाएँगे तो सारा का सारा कंटेंट जो भी टेबल के अंदर होगा वो तो delete हो जाता है, लेकिन इसका टेबल का स्ट्रक्चर जो रहता है, टेबल नेम, टेबल के कॉलम्स, उनके डाटा टाइप्स, उनके इंडेक्सेस, उनकी keys, primary keys, secondary keys, जो ये सब हम जान चुके हैं पिछले वीडियोस में, वो एज इट इज ही रहती हैं हमारी। देखिए delete फ्रॉम टीबीएल डिपार्टमेंट। आप ज़रा वीडियो पॉज कीजिए और बताइए ज़रा क्या रिजल्ट होना चाहिए। जी बिल्कुल सही, अब तेईस रिकॉर्ड हमारे delete हो चुकी हैं और डाटा हमारा बिल्कुल इस टेबल से खाली हो गया। ये देखने के लिए हम क्या करते हैं, सिलेक्ट स्टेटमेंट लगाते हैं इस टीबीएल डिपार्टमेंट के साथ।
हम्म।
जब भी आपको क्वेरी को एग्जीक्यूट करना है आपको F5 प्रेस करना है या फिर एग्जीक्यूट का बटन होता है ऊपर, उसे चलाएँगे आप। ये देखिए टीबीएल डिपार्टमेंट टेबल का स्ट्रक्चर है हमारे पास, डिपार्टमेंट आईडी, डिपार्टमेंट नेम और इज एक्टिव है, लेकिन टेबल के अंदर डाटा नहीं है, टेबल हमारी खाली है। तो जब भी ध्यान इसको delete स्टेटमेंट को चलाएँ तो हमेशा ध्यान रखिए कि delete स्टेटमेंट अगर वेयर के साथ चलती है तो जो भी वेयर कंडीशंस को ट्रू कर जाते हैं उन सब रिकॉर्ड्स को delete कर देती है। लेकिन अगर आपकी कोई टेबल जिसमें आपने वेयर कंडीशन लगाई ही नहीं है तो क्या होगा, सारा का सारा जो कंटेंट होगा टेबल का वो delete हो जाएगा और टेबल एम्प्टी हो जाएगी।
आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई होगी। हमें मोटिवेट करने के लिए कृपया हमारा चैनल लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। Keep learning, keep moving forward. धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।